बिस्मिल्लापराहरमार्राहीम दोस्तों मेरे चैनल मेरे नाम है four pillars, अमीद करता हूँ, आप लोगों को मेरे तमाम लेक्षर्स पसंद आ रहे होंगे, आज हमने सेक्शन परना है, वह सेक्शन 33-a of sales tax act 1990 का, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइक़न जरूर दुबईये का दोस्तों को सब्सक्राइब करें अब मेरे चैनल का लिंक जो है वो में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कॉपी पेस्ट कीजिए और अपर दोस्तों को वाटसफ जरूर करें शुरू करते हैं सेक्शन 33 अब प्रोसीडिंग अगेंस्ट अथार्टी एंड पर सेक्शन 33 में डिसक्रिप्श की है यह सेक्शन 33 A है इसमें हम डिसक्रिप्श करने जा रहे हैं ऐसी पेनलिटी यह ऐसे ओफेंसिज new Gla improved को किसी गलती का मुझस्मा है। गलती हो जाती आ भार इसके ओपर law क्याका ऐए कि was tea तो सेक्शन 51 section जरूर पढ़ें अब देख लें आप वो है जी proceedings and prosecution इसके पारे में वो section details से बताता है बरल उसी section को लेकर चलते हैं कहता है कि the board shall prescribe rules for initiating criminal proceeding against any authority mentioned in section 30 to 30 ddd section 30 मैंने आपको पढ़ाया है जी authorities के बारे में हैं जो के chief commissioner से शुरू होके inspector तक जाती हैं अगर इन में से कोई भी authority किसी किसम का offense करती है तो उसके खिलाब जो proceedings शुरू करेगा वो board करेगा 30 से लेके 30 dd तक 30 जो है वो मैंने आपको पढ़ाया था 30 a b c d जो है ना ये सारे directorates के बारे में बताता है including any officer official subordinate to the aforesaid authority हाँ कोई भी उनका आगे फर्दर जो subordinate है जो उस authority में नहीं आ रहा है क्योंगे authorities जो है inspector तक आती हैं उसके बाद जो दूसरे जो officials हैं वो authorities में नहीं आते हैं उनके बारे में भी यही section deal करेगा तो इस section में बताया गया है कि कोई भी officer है या official है अगर वो offence करेगा तो उसके खिलाब proceedings जो है ना वो board उसका order देगा अब बेशक वो willfully होती है deliberately commit करता है मेरे ख्याल से तो इसमें यही लिखा हुआ है कि अगर उससे गलती से अगर कोई offence अगर होता है तो उसका तो शायद नहीं है लेकिन अगर कोई willfully sorry कोई willfully और deliberately commit करता है तो उसके जो result है यहां वो कोई undue benefit लेता है तो ऐसे officer या official खिलाब जो proceedings शुरू होंगी tale बताई जाती है subsection 2 of 33a क्या कहता है के where proceedings under subsection 1 के subsection 1 में जो proceedings शुरू हो चुकी है किसी भी officer यह official के खिलाफ happy initiated against the authority or officer the board shall simultaneously intimate the relevant government agency बोर्ड को ने जी एफबियर का headquarter इसलामबाद में वो जो भी relevant agency है यानि कि police है उसको inform करेगा अगर वो FIA का case है FIA को inform करेगा नैप का case है नैप को inform करेगा तो यह board की जिम्हेदारी है कि वो खुद भी proceedings शुरू करेगा इसके साथ साथ वो simultaneously intimate भी करेगा दूसरे government agencies को to initiate criminal proceedings against the person referred in subsection 1 subsection 1 में जो person को हमने बताया है कि जिस person के खिलाफ proceedings शुरू होने जा रही है board उसकी proceedings शुरू करेगा और साथ ही साथ board ही दूसरी एजन्सिस को उसके बारे में इंटिमेट करेगा यहां तक समझा गई है तो आगे चलते हैं जी आगे पढ़ते हैं हम लोग इसका सब सेक्शन 3 और सेक्शन 33A का के सिंपल सी बात है आगे जी अगे चलते हैं Penalities हम पढ़ चुके हैं Penalities on Official हम पढ़ चुके हैं अब बात आती है Default Surcharge की Default Surcharge होता क्या है Default Surcharge होता है Fine जब कोई Taxpayer पे नहीं करता Tax Time पे उसको Fine पढ़ता है अब हम आपको इसको पढ़के ब्रीफ कर देता हूँ Default Surcharge Sub Section 1 Notwithstanding the Provision of Section 11 के बावजूद इसके जो चीज़ें Section 11 में मुझूद है Section 11 क्या है जी Section 11 है के Assessment of Tax and Recovery उस टेक्स की जो Short Levit हो या के लगाना हो या कम लगा हो उसकी जो Assessment है वो Section 1 उसे डील करता है वैसे टेक्स को कौन डील करता है मुकमल तोर पे Section 3 कितना टेक्स लगेगा यह Section 3 डील करता है Scope of Tax डील करता है Section 3 पढ़ने आगे चलते हैं जी If a registered person does not pay the tax due or any part thereof, willfully or otherwise in time or in the manner specified under this Act, rules or notification issued under They are under or claims are tax जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि जो Section 11 में mention किया गया है कि अगर कोई बंदा जो है न वो टेक्स जो इसको इपर due है वो willfully यह जान भूच के वो टेक्स नहीं pay करता है उस अंदाज से उस manner से जिस तरह से कि notification में बताया गया है तो उस बंदे के ऊपर default surcharge लगेगा default surcharge कैसे लगेगा कितना लगेगा आगे पड़ते हैं प्रेम सब्सक्राइब रिफंडर में एंड़ेस्मेंट विच इस नौट एड्मिजबल तो हिम और इंक्रेक्ट ली अप्लाइब परसंट टुस्प्लाइज में पाहिम जानके एक टेक्स पेर है यह तो वह उस मेंदर में टेक्स पेर नहीं करता है यह उस तरह से अज्ज्थमेंट सेनी करता जिरो रेट गलत अप्लाइब करता है यह जिरो इस पे नहीं आप्लाइब था था तो फिर भी अप्लाइब करते है तो ही शेल इन एडिशन टुट टैक्स ड्यू जो इसका टेक्स बनता है पेड़िफाल सरचार्ज एडड़ डरेड मेंशन बिल लिए शेल पे डिफाल सर्चार्जड दर रेट ऑफ ट्वैल परसेंट ऐसा बंदा जो गलत तोर पे गलत और तरीके से टेक्स पे करता है यह जिस में अदर में का गया उस तरह पे नहीं करता जिरू रेटिट अपलाई करता है जो इसके उपर वह जिरू डिटि में नहीं आता तो ऐसे बंदे के उपर 12% जो है न वो टेक्स लगेगा डिफाल सर्चार्ज लगेगा यह पेपर में आपको कोश्चन आ सकता है कि यह आप से पूछ के कि एक बंदा जो है जो है जिरू रेटिट सप्लाई ना होने के बावजूद वो जिरू रेटिट अपलाई करता है तो उस पर कितने परसंट सर्चार्ज लगेगा तो आप बताएंगे जी उसके ओपर 12% सर्चार्ज लगेगा बी क्लाउज इसकी खतम हो चुकी है ओमिट हो चुकी है जी आगे पढ़ते हैं जी सी क्लाउज की तरफ चलते हैं इन केस तर डिफाल इस ऑन अकाउंट ऑफ टेक्स यह टेक्स फ्रॉड के बारे में है वो गलत मैनर के बारे में था अगर ऐसा बंदा है जो गलत जो टेक्स फ्रॉड करता है टेक्स मतलब उसमें टेक्स में हेरा फेरी करता है तो जो उसका डिफाल सर्चार्ज है वो 2% पर मंत के हिसाब से लगेगा उसको जिस डेट से उसने tax fraud किया है उस date से लेके जिस date को उसको वो उसको उसके बारे में पता चलिए है tax authorities को तो वो 2% पर मन्त के हिसाब से डिफार सर्चार्ज पे करेगा प्लस जो उसका tax चार्ज बनता है वो भी वो पे करेगा पार्ट 2 एसका जी subsection 2 वो कहता है जी for the purpose of calculation of डिफार सर्चार्ज अब हम डिफार सर्चार्ज का जो है ना वो हमें बताएंगे कि डिफार सर्चार्ज को कैसे calculate किया जाता है जी तो पढ़ते हैं जी in case of inadmissible input tax credit or refund ऐसा बंदा जो गलत तरीके से input tax ले लेता है या claim कर देता है उसके बारे में यह बताया जा रहा है जो बंदा गलत री फुंड कर देता है उसको उस date से जिस date को उसने इंपुड क्लेम किया था जिस date तक वो उसकी उसको audit हो रहा है इस date तक वो अपना डिफासर चार्ज पे करेगा तो हमने तीन किसम के इस आज डिफासर चार्ज की किसमें पढ़ी हैं जिनके ओपर डिफासर चार्ज लेगे उसके वो उतना टेक्स पे करेंगे डिफासर चार्ज में इसमें मजीद ये सुन लीजिए कि explanation वो कर रहा है कि for the purpose of this act section text due does not include the amount of penalty जो उसका text due है उसके में हर्गिस ये मतलब नहीं है कि उसमें penalty की amount शामिल है penalty की amount अलाइदा शामिल होगी ये था जी आज का हमारा lecture अमीद करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा lecture सुनके समझ आया होगा नहीं समझ आती है तो मुझे जरूर इन्बोक्स करें और प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें बेल आइकोन दबाएं और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें उन्हें WhatsApp करें इसका लिंक शुक्रिया